नमस्कार साथियों, आज के एक नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग सेमेस्टर फाइव कोर पेपर बारह के जो है एक महत्वपूर्ण प्रश्न देखने वाले हैं। इस प्रश्न के बाद जो है कोर पेपर बारह का एक प्रश्न आपको और कराया जाएगा, उसके बाद कोर पेपर बारह समाप्त हो जाएगा। उसके बाद हम लोग डी सी ए वन और डी सी ए टू का सारा प्रश्न करेंगे। तो चलिए बिना देर किए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। प्रश्न संख्या बारह है कि वाशिंगटन सम्मेलन की उपलब्धियों का मूल्यांकन करें। साथियों, इससे पहले जो है हमने ग्यारह प्रश्न कोर पेपर बारह का बता दिया है। आपने अगर अभी तक नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में जो है टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, वहां पर ज्वाइन करके आप देख सकते हो, या तो प्लेलिस्ट में जाके आप सारा वीडियो देख सकते हो। आज हम लोग देखने वाले हैं कि वाशिंगटन सम्मेलन जो है क्यों आयोजित किया गया था। सबसे पहले जो है आपको परिचय देना है। वाशिंगटन सम्मेलन नौसेना सम्मेलन था, जिसका आयोजन करने का मुख्य उद्देश्य था नौसेना की होड़ को रोकना। एक प्रकार से यह सम्मेलन को निःशस्त्रीकरण सम्मेलन कहा जा सकता है, जिसे संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा 1921 टू 22 ईस्वी में वाशिंगटन डीसी में आयोजित किया गया था, जिसके कारण ही यह सम्मेलन को वाशिंगटन सम्मेलन के नाम से जाना जाता है। इसमें नौ देशों ने भाग लिया था। अगर हम बात करें वाशिंगटन सम्मेलन क्यों आयोजित किया गया था, तो इसको इसलिए आयोजित किया गया था ताकि नौसेना के क्षेत्रों में जो शक्ति बढ़ाया जा रहा था, जो हथियारों की होड़ लगी हुई थी, इन हथियारों को होड़ को, इन शक्ति को जो है रोकने का प्रयास किया जाना था। साथियों, जो वाशिंगटन सम्मेलन था एक प्रकार से नौसेना की होड़ को रोकने के लिए ही आयोजित किया गया था। इस सम्मेलन का मुख्य उद्देश्य था हथियार बंद करना, यानी कि निःशस्त्रीकरण करना। जो बड़े-बड़े युद्ध तोप हैं उन पर पाबंदी लगा देना, जो बड़े-बड़े क्रूज मिसाइल हैं उन पर पाबंदी लगा देना। इसी उद्देश्य से जो है अमेरिका ने वाशिंगटन में, यानी कि अमेरिका के राजधानी वाशिंगटन डीसी में यह सम्मेलन को आयोजित किया गया था उन्नीस सौ इक्कीस बाईस के ईस्वी में, जब प्रथम विश्व युद्ध हो गया था उसके बाद, क्योंकि प्रथम विश्व युद्ध के समय पूरा विश्व विनाश की ओर चला गया था। इसका कारण था कि अधिक से अधिक हथियारों का निर्माण किया गया था शक्तिशाली राष्ट्रों द्वारा। यही कारण है कि अमेरिका ने वाशिंगटन डीसी में एक सम्मेलन आयोजित किया गया था ताकि हथियारों की जो होड़ है उनको कम किया जा सके। उसके बाद आपको जो नेक्स्ट हेडिंग बनाना है वो है वाशिंगटन सम्मेलन की उपलब्धियां। आपको प्रश्न में पूछा गया है कि आखिर जो वाशिंगटन सम्मेलन आयोजित किया गया था उनकी क्या उपलब्धियां रही थी। वाशिंगटन सम्मेलन किया गया था ताकि नौसेना के होड़ को रोका जा सके, क्योंकि इस दौरान सभी महाशक्ति अपने नौसेना में अत्यधिक वृद्धि कर रहे थे। जब प्रथम विश्व युद्ध होना था तो उससे पहले जो है जितने भी शक्तिशाली राष्ट्र थे उन्होंने एक से बढ़कर एक परमाणु हथियार का निर्माण करवाया था, एक से बढ़कर एक क्रूज मिसाइल का निर्माण कराया था। यही कारण है कि प्रथम विश्व युद्ध हुआ जिसमें पूरे विश्व का विनाश हुआ। इसको देखते हुए अमेरिका ने वाशिंगटन में एक सम्मेलन को आयोजित किया गया था ताकि हथियार के होड़ को कम किया जा सके, ताकि दूसरे राष्ट्रों की तुलना में अपनी शक्ति को अधिक बढ़ा सके, जिससे किसी भी देश द्वारा आक्रमण करने पर उनका मुकाबला किया जा सके। यहाँ पर हथियारों की होड़ इसलिए लगी थी क्योंकि जब उस राष्ट्र पर दूसरे राष्ट्र आक्रमण करेगा तो उनसे मुकाबला किया जा सके। प्रथम विश्व युद्ध के काल में जो है अमेरिका और जापान दो ऐसे महाशक्ति था जो एक दूसरे के विरुद्ध अधिक शक्ति बढ़ाने के लिए हमेशा प्रयास में रहता था। यानी कि अमेरिका चाहता था कि जापान से अधिक शक्ति बढ़ा ले, जबकि जापान चाहता था कि अमेरिका से अधिक शक्ति बढ़ा ले। यही कारण है कि इन दोनों के बीच हथियारों की होड़ लगी हुई थी। जापान अमेरिका को जो है अपना प्रबल विरोधी मानता था और उसका सामना करने के लिए अपनी नौसेना को शक्तिशाली बनाना चाहता था। जापान जो है अमेरिका को हमेशा अपना प्रबल विरोधी मानता था, क्योंकि हर जगह पर जो है अमेरिका जापान का विरोध करता था। यही कारण है कि जापान जो है अमेरिका को अपना प्रबल विरोधी मानता था, जिसके कारण जापान अमेरिका से अधिक अपनी शक्ति को बढ़ाना चाहता था। जब नौसेना शक्ति अधिक बढ़ा लेगा तभी तो अमेरिका का मुकाबला कर पाएगा। दूसरी ओर अमेरिका प्रशांत महासागर में जापान की प्रसार को रोकने के लिए अपनी नौसेना में वृद्धि करना चाहता था, जबकि अगर अमेरिका की बात करें तो प्रशांत महासागर में यह अपना नियंत्रण स्थापित करना चाहता था ताकि इनका व्यापारिक मार्ग चालू रहे। लेकिन प्रशांत महासागर में जापान का जो है नियंत्रण बढ़ता जा रहा था, जिससे जो है अमेरिका ने अपने नौसैनिक शक्ति को बढ़ाया ताकि जापान को प्रशांत महासागर में नियंत्रण से रोका जा सके। इस प्रकार से प्रथम विश्व युद्ध के बाद जापान और अमेरिका के नौसेना में काफ़ी तेजी से वृद्धि होने लगी। जब अमेरिका और जापान एक दूसरे से अधिक नौसेना शक्ति को बढ़ाना चाहा तो ऐसे स्थिति में जो है नौसेना में काफ़ी तेजी से वृद्धि होने लगा। प्रतिस्पर्धा में इंग्लैंड को भी आना पड़ा, क्योंकि वह संसार का सबसे बड़ा नौसैन्य शक्ति था। वह इस बात को सहन नहीं कर सकता था कि अमेरिका और जापान नौसेना के क्षेत्रों में उससे आगे बढ़े। जब जापान और अमेरिका के बीच प्रतिस्पर्धा हो रहा था अपने सैन्य शक्ति को बढ़ाने के लिए, तो ऐसे में जो है इंग्लैंड कैसे पीछे रह सकता था, क्योंकि वह संसार का उस समय सबसे बड़ा नौसेना शक्ति था। बहुत से देशों को उन्होंने अपना उपनिवेश बनाया था, जिसके कारण जो है यह भी इस प्रतिस्पर्धा में कूद गया। इसी प्रकार से कई यूरोपीय देश नौसेना के क्षेत्र में अपनी शक्ति को बढ़ाने का प्रयास किया ताकि अन्य राष्ट्रों का सामना किया जा सके। यही कारण है कि प्रथम विश्व युद्ध के बाद विश्व में नौसेना के होड़ प्रारंभ हो गई। यानी कि जब यूरोपीय शक्तियों में इंग्लैंड और अमेरिका अपने नौसेना शक्ति को बढ़ाने का प्रयास किया, तो ऐसे में बहुत सारे राष्ट्र अपनी जो है नौसेना शक्ति को बढ़ाने का प्रयास किया, जैसे कि फ्रांस हो गया, ब्रिटेन हो गया, रूस हो गया, इसी प्रकार से इटली हो गया, जर्मनी हो गया, तो ये सभी जो यूरोपीय राष्ट्र था अपने नौसैन्य शक्ति को बढ़ाने का प्रयास किया ताकि एक दूसरे का जो है सामना कर सके। चूंकि सभी राष्ट्र यह जानता था कि सैन्य शक्ति बढ़ाने से जो है मानव जाति का विनाश हो सकता है, ऐसे स्थिति में अमेरिका ने नौसेना के होड़ को कम करने के लिए ही वाशिंगटन में एक सम्मेलन को बुलाया। साथियों, यहाँ पर यह कहा गया है कि जितने भी नौसैन्य शक्ति वाले राष्ट्र थे सभी को यह बहुत ही अच्छे से पता था कि अगर हम बहुत अधिक नौसेना के क्षेत्रों में शक्ति को वृद्धि करेंगे, बहुत अधिक हथियारों का निर्माण करेंगे, ऐसे में मानव समाज का नाश हो सकता है। यही कारण है कि अमेरिका ने जो है हथियार के होड़ को, नौसेना के होड़ को रोकने के लिए या सीमित करने के लिए वाशिंगटन में एक सम्मेलन को बुलाया, ताकि जो हथियारों की होड़ लगी हुई है उनको थोड़ा सा कम कर सके, उनको सीमित कर सके। उसके बाद साथियों आपको नेक्स्ट पॉइंट बनाना है कि वाशिंगटन सम्मेलन के आखिर कारण क्या थे। जापान, अमेरिका और इंग्लैंड द्वारा नौसैनिक होड़ शुरू कर दी। अब सभी राष्ट्र एक दूसरे से अधिक शक्तिशाली बनने के लिए नौसेना में वृद्धि करना प्रारंभ कर दिया। जापान, अमेरिका और इंग्लैंड जो है नौसेना के क्षेत्रों में एक दूसरे से अधिक शक्ति को बढ़ाने के लिए एक से बढ़कर एक हथियारों का निर्माण करना प्रारंभ कर दिया था, ताकि एक दूसरे से अधिक नौसेना शक्ति को बढ़ा सके। परंतु नौसेना की होड़ का परिणाम जो है इन तीनों राष्ट्रों को पता था। वह बेहतर ढंग से जानता था कि अगर नौसेना को हम बढ़ावा देंगे तो ऐसे स्थिति में जो हम लोगों का आर्थिक विकास है वह पूरी तरह से रुक जाएगा और इनका जो दूसरा परिणाम होगा उससे मानव समाज का नाश हो सकता है, मानव जाति का विनाश हो सकता है। यह बात इन तीनों शक्तियों को पता था, फिर भी जो है इन्होंने अपने हथियार की होड़ को बंद नहीं किया, समाप्त नहीं किया, बल्कि हथियार की होड़ को और अधिक वृद्धि कर दिया। इसीलिए अमेरिकी सरकार ने जो है प्रथम विश्व युद्ध के बाद हथियारों के उत्पादन में भारी कमी करना चाहता था। यही कारण है कि अमेरिका ने नौसेना की होड़ को रोकने के लिए तथा पूर्वी एशिया के समस्याओं पर विचार करने के लिए 1921 टू 22 ईस्वी में वाशिंगटन में एक सम्मेलन बुलाया, जिसे जो है वाशिंगटन सम्मेलन के नाम से जाना गया। यानी कि जब अमेरिका सरकार ने इसके बारे में सोचा कि अगर हम बहुत अधिक हथियारों का निर्माण करेंगे तो ऐसे में मानव समाज का विनाश हो सकता है, इसीलिए अमेरिका ने नौसैनिक होड़ को कम करने के लिए या पूर्वी एशिया के समस्याओं को विचार करने के लिए उन्नीस सौ इक्कीस बाईस में वाशिंगटन में एक सम्मेलन बुलाया। पूरे विश्व के लगभग नौ राष्ट्रों ने वाशिंगटन सम्मेलन में भाग लिया, क्योंकि इन्हीं नौ राष्ट्रों के पास ही नौसैन्य शक्ति थी। यानी कि उन्नीस सौ बाईस इक्कीस में जो वाशिंगटन सम्मेलन हुआ उसमें लगभग नौ राष्ट्रों ने भाग लिया था, क्योंकि उसमें नौ राष्ट्र ऐसा था जिनके पास बहुत अधिक सैन्य शक्तियां थी।
यही कारण है कि नौ राष्ट्रों ने वहां पर भाग लिया था। उसके बाद हम लोग देखते हैं कि इसमें क्या संधि हुई थी वाशिंगटन सम्मेलन में। तो पहला है कि पांच शक्ति नौसैन्य संधि। पांच शक्ति नौसैन्य संधि में संयुक्त राज्य अमेरिका था, ग्रेट ब्रिटेन था, जापान था, फ्रांस था और इटली शामिल था। यानी पांच जो शक्तिशाली राष्ट्र था उनके बीच एक संधि हुआ। 6 फरवरी 1922 को अमेरिकी के जो विदेश मंत्री थे उनके द्वारा यह सम्मेलन का उद्घाटन किया गया। इस संधि के द्वारा यह कहा गया कि 10 वर्षों तक जहाज जो बनाएंगे आप जंगी जहाज, उनका अनुपात तय किया गया है ना, निश्चित किया गया कि कौन से देश कितने जंगी जहाज को बना सकता है या लड़ाकू विमान को बना सकता है। जिसमें से संयुक्त राज्य अमेरिका को कहा गया कि आप जो है 5 जंगी जहाज को बना सकते हो या लड़ाकू विमान को। ग्रेट ब्रिटेन को कहा गया आप 5 बना सकते हो। जापान को 3 जंगी जहाज बनाने का अधिकार दिया गया। इसी प्रकार से फ्रांस को 2 और इटली को 2 बनाने का अधिकार दिया गया। इसके अतिरिक्त पनडुब्बी जहाजों तथा विषैली गैसों का प्रयोग नियंत्रण करने के लिए भी समझौता किया गया कि जो पनडुब्बी जहाज है या जो विषैली गैस उससे छोड़ा जाता है उस पर भी हम लोगों का नियंत्रण करना चाहिए, क्योंकि पहले जो है अधिकतर युद्ध समुद्र में लड़ा जाता था, क्योंकि स्थल पर उतना ज़्यादा जो है व्यवस्था नहीं होता था सैनिकों को, इसलिए अधिकतर युद्ध जो है समुद्र में उस समय लड़ा जाता था। इसलिए यहाँ पर तय किया गया कि जो विषैली गैस है या जो पनडुब्बी क्रूज मिसाइलें हैं उन पर भी हम लोगों को नियंत्रण करना चाहिए। पांच शक्ति नौसेना संधि ने प्रथम विश्व युद्ध के बाद युद्धपोतों के निर्माण की दौड़ को रोक दिया। पांच शक्ति नौसेना संधि जब हुआ तो इसमें यह कहा गया कि हम लोगों के पास जो शक्तिशाली युद्धपोत है उनको निर्माण नहीं किया जाना चाहिए अब। तो इस प्रकार से युद्धपोतों के निर्माण को जो है कुछ वर्षों के लिए रोक दिया गया। छोटे जहाज के संबंध में कोई समझौता नहीं किया गया। जैसे छोटे युद्ध तोप जो हैं उनके संबंध में कोई समझौता इन लोगों के बीच नहीं हुआ। अमेरिका चाहता था कि जो छोटा युद्ध तोप है उनका भी निर्माण ना हो, परंतु जो ब्रिटेन उस समय था इन्होंने विरोध कर दिया। क्यों विरोध किया? क्योंकि उस समय पूरे विश्व में जो है ब्रिटेन का साम्राज्य फैला हुआ था, यानी कि ब्रिटेन ने अधिकतर राष्ट्रों पर अपना उपनिवेश बनाया था। उपनिवेश हम उसे कहते हैं जो किसी विदेशी राष्ट्रों द्वारा किसी भी राष्ट्र में जाकर अपना शासन व्यवस्था को लागू कर देता है, वहां पर शासन व्यवस्था को चलाता है, तो वो उपनिवेश राष्ट्र हो गया। तो इस प्रकार से उस समय जो है ब्रिटेन का बहुत सारा उपनिवेश राष्ट्र था। यही कारण है कि इन्होंने छोटे युद्धपोतों को निर्माण के लिए इनका विरोध किया। पांच शक्ति नौसेना संधि के कारण 10 वर्षों की अवधि के लिए अपने पूंजी को जंगी जहाज निर्माण के कार्यक्रम को छोड़ने पर सभी महाशक्ति राष्ट्र सहमत हुए।
पांच शक्ति नौसेना संधि जब हुआ तो इसमें दस वर्षों के लिए जो पूंजी अधिक से अधिक हथियार को बनाने में लगाया जा रहा था, तो इन सभी देशों ने यह तय किया कि हम लोग अब जो है जंगी जहाज को नहीं बनाएंगे, बल्कि हम लोग आर्थिक विकास पर ध्यान देंगे। इस प्रकार से वाशिंगटन सम्मेलन का पहला लाभ हुआ कि नौसेना में वृद्धि करने की जो होड़ लगी थी वह दस वर्षों के लिए रुक गई। इससे एक लाभ यह हुआ कि जब वाशिंगटन सम्मेलन बुलाया गया तो जो पांच शक्तिशाली राष्ट्र था उन लोगों के बीच यह निश्चय किया गया कि हम लोग जो है अब जंगी जहाज को नहीं बनाएंगे। तो इस प्रकार से जो जंगी जहाज या नौसेना में वृद्धि की होड़ लगी हुई थी वह दस वर्षों के लिए रुक गया। बड़े जहाज पर होने वाले खर्च को दस वर्षों तक रोका गया, जबकि छोटे जहाज को लेकर कोई समझौता नहीं हुआ, जिसके कारण ब्रिटेन छोटी जंगी जहाज बनाता रहा। जैसे कि हमने आपको बताया था कि अमेरिका ने छोटी युद्ध तोपों को भी जो है निर्माण के पाबंदी लगाना चाहता था, लेकिन ब्रिटेन ने इसका विरोध किया। ब्रिटेन ने जो है विरोध किया कि छोटी जंगी जहाज पर जो है रोक ना लगाया जाए, क्योंकि उस समय जो है पूरे विश्व में अधिकतर क्षेत्रों पर ब्रिटेन का नियंत्रण स्थापित था। ऐसे में जब इनके पास जंगी जहाज नहीं होगा तो उन क्षेत्रों पर या उन राष्ट्रों पर यह नियंत्रण कैसे रख पाएगा। यही कारण है कि यह छोटी जहाज के संबंध में कोई समझौता नहीं किया, बल्कि जो है छोटी-छोटी जंगी जहाज ब्रिटेन बनाता रहा। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट बनाना है खुले दरवाजे की संधि। वाशिंगटन सम्मेलन में शामिल राष्ट्रों के बीच एक संधि हुआ जिसमें यह कहा गया कि चीन में व्यापार करने के लिए सभी राष्ट्रों को जो है समान अवसर प्राप्त होगा, लेकिन यहाँ पर ध्यान रखना है कि चीन के सर्वोच्च सत्ता तथा प्रादेशिक अखंडता का हम लोग सम्मान करेंगे। चीन के किसी भी क्षेत्र पर हम लोग जो है अपने स्वार्थ के लिए या अपने हित की पूर्ति के लिए अधिकार नहीं करेंगे। अमेरिका ने इस संधि को बहुत अधिक महत्व दिया, क्योंकि इस संधि के तहत जो है सभी देशों को चीन में व्यापार करने के लिए समान अधिकार दे दिया गया। क्योंकि पहले जब विदेशी राष्ट्र एशिया में आता था व्यापार करने, तो ऐसे में यहाँ के जो लोग होते थे, यहाँ के जो शासक होते थे, वह विदेशियों को घृणा की नज़र से देखते थे। लेकिन जब इस संधि के तहत चीन में सभी विदेशी राष्ट्रों को व्यापार करने के लिए समान अवसर, समान अधिकार दिया गया, तो इससे जो है अमेरिका काफी खुश हुए। उसके बाद आपको नेक्स्ट पॉइंट बनाना है कि आखिर जो वाशिंगटन सम्मेलन था उसका क्या परिणाम हुआ या इसका क्या महत्व हुआ। वाशिंगटन सम्मेलन का प्रमुख उद्देश्य नौसेना की होड़ को रोकना था। जैसे कि हमने आपको बताया है कि वाशिंगटन सम्मेलन का जो प्रमुख उद्देश्य था वो नौसेना की होड़ को रोकना था।
नौसेना की होड़ को रोकने के लिए यह सम्मेलन आयोजित हुआ था, लेकिन यह सम्मेलन में हथियारों पर जो नियंत्रण लगाया गया वह बहुत ही सीमित था। ये आपको बहुत ही अच्छे से समझने हैं कि वाशिंगटन सम्मेलन को लागू किया गया था ताकि हथियार की जो होड़ है उनको रोका जा सके, लेकिन इस सम्मेलन में हथियारों पर पूरी तरह से नियंत्रण नहीं लगाया जा सका। क्यों नहीं लगाया जा सका? क्योंकि इस सम्मेलन में जो केवल बड़े युद्धपोत थे उन पर पाबंदी लगाया गया था, जो छोटे युद्धपोत थे उन पर कोई समझौता नहीं हुआ था। दूसरी बात, यहाँ पर जो है अस्थायी जो सेना था इससे संबंधित कोई भी सीमित नहीं किया गया था कि आपको इतने ही सैनिकों को रखना है। इसमें तीसरा कारण यह था कि जो छोटी-छोटी युद्ध तोप था, जो क्रूज मिसाइलें थी, उनका निर्माण जारी रहा। इस सम्मेलन के अंतर्गत केवल बड़े युद्धपोतों के निर्माण पर पाबंदी लगाई गई थी। नौसेना के अन्य प्रकार के तोपों पर कोई भी प्रतिबंध नहीं लगाया गया था, जैसे कि हमने आपको बताया है, और ना ही स्थलीय सेनाओं के संबंध में कोई प्रतिबंध लगाया गया। अतः इस सम्मेलन से हथियारों की होड़ पूरी तरह से बंद नहीं हो सका। इसका दूसरा परिणाम यह हुआ कि वाशिंगटन के संधि में यह भी कहा गया था कि सभी देशों को चीन में व्यापार करने के लिए जो है समान अधिकार होगा, समान अवसर होगा, परंतु इस कार्य को लागू करने के लिए किसी भी प्रकार की लिखित कानून व्यवस्था नहीं की गई थी। जब सभी राष्ट्रों के द्वारा संधि हो रही थी वाशिंगटन में, तो वहां पर यह कहा गया था कि चीन में सभी राष्ट्रों को व्यापार करने के लिए समान अधिकार, समान अवसर होगा, परंतु इसमें जो है कोई लिखित कानून नहीं बनाया गया था, वैसे ही बोल दिया गया था जिसका पालन करना संभव नहीं था। अमेरिका जैसे शक्तिशाली देशों द्वारा इस बात को इसलिए कहा गया था ताकि चीन के क्षेत्र पर जापान का नियंत्रण स्थापित ना हो। अमेरिका जैसे शक्तिशाली यूरोपीय राष्ट्रों का मानना था कि जब हम चीन पर कहेंगे कि सभी देशों को समान अवसर मिलेगा व्यापार करने के लिए, उनके प्रादेशिक अखंडता, उनके राज्य पर अपने हितों और स्वार्थ के लिए कब्जा नहीं करेंगे, तो ऐसे स्थिति में जो जापान होगा वह जो है चीन पर अपना नियंत्रण स्थापित नहीं करेगा। इसी उद्देश्य से अमेरिका ने इस प्रकार की नीति को लागू किया था। ऐसा कहा जाता है कि अमेरिका चाहता था कि जापान का नियंत्रण चीन में स्थापित ना हो जाए। यही कारण था कि उसमें कहा गया था कि हम लोग चीन के प्रादेशिक अखंडता को ध्यान में रखते हुए वहां पर हम लोग व्यापार करेंगे। जापान इस संधि में शामिल ही नहीं होना चाहता था, लेकिन सभी महाशक्तियों के दबाव के कारण जापान को इस संधि में शामिल होना पड़ा। जापान जो है वाशिंगटन सम्मेलन में शामिल नहीं होना चाहता था, लेकिन सभी महाशक्तियों ने जब दबाव बनाया तो इनको भी इस सम्मेलन में शामिल होना पड़ा। वाशिंगटन सम्मेलन की संधि ने जापान को नौसेना के क्षेत्रों में हीन बना दिया, जिसके कारण ही आगे चलकर इन्होंने मंचूरिया पर अपना अधिकार प्राप्त कर लिया। वाशिंगटन सम्मेलन की संधि ने जो है जापान को नौसेना के क्षेत्रों में हीन बना दिया, क्योंकि उस समय जो शक्तिशाली राष्ट्र थे जैसे कि ब्रिटेन और अमेरिका, उन लोगों ने पहले से बहुत अधिक हथियारों को बना लिया था, बहुत अधिक युद्धपोतों को बना लिया था। ऐसे में वह अगर उन सभी युद्धपोतों को नहीं बनाता फिर भी उनके पास युद्धपोत थे, लेकिन जापान ने फिलहाल ही जो है अपने नौसेना शक्ति को बढ़ाना प्रारंभ किया था, अपने युद्धपोतों को बनाना प्रारंभ किया, लेकिन जब इन पर पाबंदी लगा दिया गया तो ऐसे में जो है इनकी जो नौसेना शक्ति थी वो कमज़ोर पड़ गई, नौसेना के क्षेत्रों में यह हीन हो गया। यही कारण है कि आगे चलकर इन्होंने अपनी शक्ति को बढ़ाने के लिए मंचूरिया पर अपना अधिकार प्राप्त कर लिया। इस प्रकार से यहाँ पर समाप्त होता है साथियों। I hope आप सभी को समझ में आया होगा। आपको अगर इस वीडियो से थोड़ी भी सहायता मिली हो तो कृपया करके एक लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आज के लिए इतना ही, आप लोगों से बहुत जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।